अस्सलाम वालेकुम जी। आ, हमने ये Shopping.online.pk से एक पार्सल बुक कराया था चंद दिन पहले। वो हमारे घर आया था और टीसीएस के थ्रू आया था। टीसीएस एक बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान में, ऑथेंटिक कोरियर सर्विस है। तो हुआ ये कि जब सामान आया और पेमेंट ऑन डिलीवरी थी, उनको पैसे दे दिए, वो चले गए। तो जब पार्सल खोला गया तो उसमें से गंदे कपड़े निकले। तो टीसीएस से तो ये एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि ये लोग कोई भी शिपमेंट लेने से पहले, पैक करने से पहले उसको चेक करते हैं तसल्ली से। फिर हमने ये किया, हमने दोबारा मंगवाया और फिर अपने दफ्तर के एड्रेस पे मंगवाया और कुछ जूते वगैरह थे। तो वो आज ये टीसीएस के एक राइडर हैं, ये लेके आए हैं और ये मेरे सामने बैठे हुए हैं। इनका मैं नाम वगैरह इसलिए नहीं बताना चाहूँगा क्योंकि ऑब्वियसली इनका कोई कसूर नहीं है, ये सिर्फ एक राइडर है। बट ये आप देख सकते हैं कि ये टीसीएस का पूरा इनका बैग है जिसमें इनका सारा, और ये टीसीएस की रसीद है और ये शिपर का नाम भी है, ये आप देख लें। ये कोई शाहरुख खान साहब हैं, कराची से इन्होंने भेजा है। चौदह सौ रुपये हमसे लेने थे इस ये शूज़ जो इन्होंने या स्लीपर्स जो भेजे हैं, ठीक है जी। तो अभी ये आए हैं, अभी हमने इनको रिक्वेस्ट की कि ये खोल के हमें दिखाएं फिर पैसे लें। तो पहले तो ये कह रहे थे कि इजाज़त नहीं है, बट जब हमने इंसिस्ट किया तो उन्होंने कहा जी खोल लें आप, क्योंकि ज़ाहिर बात है ये या टीसीएस या ये तो फ्रॉड में ये तो शामिल नहीं है, राइडर है, मगर टीसीएस तो लग रहा है कि इस फ्रॉड में बराबर का शरीक है। तो भाई ये खोल के दिखाएं इस पैकेट में क्या है जो आपने हाथ में पकड़ा हुआ है। निकालें भाई, एक फटी हुई गंदी जीन्स है, यानी ये रद्दी कपड़े इन्होंने वज़न सिर्फ वो करने के लिए डाला था और इसके अंदर कोई जूता नहीं है, कुछ भी नहीं है, और ये झूठ है और ये फ्रॉड है। तो ये Shopping.online.pk का ये काम है, ये धोखाधड़ी और इससे ये लोगों के साथ फ्रॉड कर रहे हैं और इनके ख़िलाफ़ हम अब साइबर क्राइम एफआईए में भी दरख्वास्त देंगे। इन लोगों से बचें और इनका लिंक भी हम हर जगह पे शेयर करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you.